This call is now being recorded.
Yes okay good evening everyone जैसा कि आपको पता था कि हम नाइन्थ ग्रेड का या आपकी जो नवी क्लास है उसके दसवें चैप्टर के कुछ कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे और इस चैप्टर का नाम है सर्कल या वृत्त। मतलब हम वृत्त से रिलेटेड ही कुछ बेसिक बेसिक चीज़ों के बारे में पढ़ रहे थे। अगर मैं एग्जैक्ट पिछली क्लास का याद दिलाऊं तो पिछली क्लास में सबसे पहले तो हमने आर्क यानी कि चाप के बारे में सीखा कि चाप होती क्या है और उसमें भी किसी भी वृत्त में लघु चाप और दीर्घ चाप यानी कि माइनर आर्क और मेजर आर्क क्या होती है। सबसे पहले हमने चाप के बारे में सीखा, उसके बाद हमने वृत्त खंड के बारे में सीखा, जिसको हम सेगमेंट भी बोलते हैं। अब इसमें भी वृत्त खंड भी दो प्रकार के होते हैं, बड़ा और छोटा। बड़े को दीर्घ बोलते हैं, छोटे को लघु बोलते हैं। सेम त्रिज्य खंड, ठीक है। इसी तरह तो चाप पढ़ी हमने, वृत्तखंड पढ़ा और त्रिज्यखंड, और त्रिज्यखंड में भी हमने दीर्घ और लघु त्रिज्यखंड के बारे में पढ़ा, ठीक है। अब ये बहुत ही सिंपल से थे। अगर आपको एक चीज़ पता है तो आप लगभग बाकी की सारी चीज़ें बता सकते हो कि चाप क्या है, वृत्तखंड क्या है और त्रिज्यखंड क्या है। इन सब के बारे में आप आसानी से बता सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, एक क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये पिछली क्लास से रिलेटेड क्वेश्चन है और आंसर सभी को पोल में देना है, ये ध्यान रखना, आंसर सभी को पोल में देना है। क्वेश्चन ये है कि आपको एक स्टेटमेंट दे रखा है, एक कथन दे रखा है और आपको बताना है कि वो सत्य है या असत्य है, ट्रू है या फॉल्स। क्वेश्चन क्या है कि जो वृत्त का व्यास है वो वृत्त को दो बराबर त्रिज्य खंड में विभाजित विभाजित करता है। वृत्त का जो व्यास है वो वृत्त को दो बराबर त्रिज्य खंड में विभाजित करता है। क्वेश्चन ये है। अच्छा, ये थोड़ा सा सोचना पड़ेगा आपको, त्रिज्य खंड क्या होता है। अगर आपको इसके बारे में पता होगा तो शायद आप आसानी से इसका आंसर कर पाओगे, ठीक है। अच्छा, इसके चार ऑप्शन से सी और डी मत देना, इसके चार हैं तो सी और डी में से कोई नहीं होगा, बस आप दो ही आंसर दे पाओगे, ए और बी। आपको ऑप्शन चार दिख रहे होंगे, आपको केवल दो में से ही चूज़ करना है, ए और बी। देखिए, अगर आपको त्रिज्य खंड का कॉन्सेप्ट पता होगा तो फिर तो ये आपको बहुत ही आसान हो जाएगा। गलत कोई बात नहीं, गलती से लग गया तो कोई बात नहीं। अगर आपको त्रिज्य खंड का ऑप्शन पता होगा या कॉन्सेप्ट पता होगा कि त्रिज्य खंड क्या होता है, ठीक है, या फिर सेक्टर क्या होता है, तो आप आसानी से बता सकते हो। हिंट दे देता हूँ मैं, दो त्रिज्याओं से मिलकर त्रिज्य खंड बनता है, दो त्रिज्याओं से मिलकर त्रिज्य खंड बनता है।
तभी तो उसको त्रिज्या खंड कहते हैं। बहुत बढ़िया। अच्छा कुछ बच्चों ने आंसर किया, लेकिन अभी भी कुछ बच्चे हैं ऐसे। दो या तीन बच्चे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है। लास्ट पंद्रह सेकंड वेट करते हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। पंद्रह सेकंड से आपके पास। क्वेश्चन ये है कि जो वृत्त का व्यास है, वह वृत्त को दो बराबर त्रिज्य खंड में विभाजित करता है। दस सेकंड्स और बचे। ओनली टेन सेकंड्स जल्दी से आंसर कीजिए। बहुत बढ़िया। वैसे यहाँ मिला जुला आंसर आ रहा है। देखते हैं कौन सा आंसर सही है। पाँच seconds five four three two one समय समाप्त। चलिए, अब सबसे पहले क्या करते हैं? देखिए, यहाँ कोई डायग्राम नहीं दे रखा तो जल्दी से या आसानी से समझने के लिए हम क्या करते हैं? एक डायग्राम बना लेते हैं। अब डायग्राम क्या होगा? डायग्राम में हमें एक वृत्त या एक सर्कल बनाना है, ठीक है? आप अपनी सुविधा के हिसाब से एक सर्कल बना सकते हो। हाँ आप में से हो सकता है काफ़ी बच्चे बोले, सर, बहुत ही गंदा सा सर्कल बना है। बिल्कुल हाँ थोड़ा तो गंदा सा बना है, पर ये सर्कल है, मान लेना, ठीक है? ये एक सर्कल बन गया। अभी हमें क्या पता है? हमें ये पूछा है कि वृत्त का व्यास तो पहले वृत्त का कोई एक व्यास बना लो, ठीक है? आप अपनी सुविधा के हिसाब से कोई सा भी बना सकते हो। मैं अभी के लिए ये वाला व्यास बना रहा हूँ, ठीक है? कि ये एक वृत्त का व्यास है। अगर ये इस वृत्त का व्यास है तो यहाँ ये किसी सेंटर से होकर जाएगा। मान लो सेंटर या केंद्र का नाम हमने रखा है सी, आप कुछ भी रख सकते हो, ठीक है? अब क्वेश्चन क्या है कि वृत्त को दो बराबर त्रिज्य खंड में बांटता है। मतलब अगर मान लो क्या ये तो देखो ये तो हमें पता है कि जो व्यास है वह दो बराबर भागों में तो बांटता है, ये तो हमने पढ़ लिया। अब ये जो त्रिज्य खंड है क्या वो भी बराबर है? चलिए देख लेते हैं। तो उसके लिए दो त्रिज्याएँ होनी चाहिए ना। क्या ये व्यास दो त्रिज्याओं से मिलकर बना है क्या? यस और नो कोई कमेंट में लिख के बताएगा? ये जो व्यास है वह दो त्रिज्याओं से मिलकर बना है, यस और नो? सभी बच्चे बताएँगे यस और नो। अच्छा ठीक है। अच्छा अच्छा ए और बी आंसर की बाद में बात करते हैं ना, आप अभी यस और नो बताइए। अच्छा ठीक है, हाँ जी, तो दो तीन बच्चों ने बोला है यस, नहीं ज़्यादा ने बोला यस, दो तीन ने बोला है नो। ये तो सही है ना, वृत्त का जो व्यास है वो दो त्रिज्याओं से तो मिलके बना है। एक तो ये वाली त्रिज्या रही, इसको मैं ऐसे हाईलाइट कर रहा हूँ, ठीक है। एक तो ये वाली त्रिज्या है और दूसरी दूसरी ये वाली त्रिज्या है।
ठीक है, ये दो त्रिज्याओं से मिलकर बना है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर ये दो त्रिज्याओं से मिलकर बना है तो ये वाला भी एक त्रिज्य खंड हो जाएगा और ये वाला भी एक त्रिज्य खंड हो जाएगा। मान लो इसको लिखा है हमने त्रिज्य खंड वन और त्रिज्य खंड टू। अब आप क्वेश्चन क्वेश्चन ये है कि क्या ये दोनों त्रिज्य खंड बराबर हैं? यस और नो? फिर से बताइए, क्या ये दोनों देखो दो त्रिज्याओं से मिलकर बना है व्यास, तभी तो व्यास होता है, क्योंकि दो त्रिज्याओं से ही तो मिलकर बना होता है व्यास, तभी तो वो त्रिज्या का दोगुना होता है, टू टाइम्स होता है। हाँ, ये दोनों इक्वल है ना, बिल्कुल ये दोनों बिल्कुल इक्वल है। तो ये वाला जो त्रिज्यखंड है वह भी और जो नीचे वाला त्रिज्यखंड है वह भी, मतलब त्रिज्यखंड नंबर एक और त्रिज्यखंड नंबर दो बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो वृत्त का व्यास है वह वृत्त को दो बराबर, देखिए वो दो बराबर त्रिज्यखंड में भी विभाजित करता है, दो बराबर भागों में भी विभाजित करता है और दो वृत्त खंडों में भी विभाजित करता है बराबर में। यस, हाँ रामदेवी, अब बताओ आप डाउट।
सर ये अर्धवृत्त भी तो है सर।
हाँ हाँ, अर्धवृत्त भी होगा, तभी तो मैंने बोला दो बराबर भागों में विभाजित करता है। अगर दो बराबर भागों में विभाजित करता है मतलब दोनों अर्धवृत्त होंगे, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी, बिल्कुल
ओके सर। सर एक बार इसको त्रिज त्रिज्याखंड की पूरी डेफिनेशन बता सकते हो सर?
ठीक है। त्रिज्या खंड की क्या होता है, देखिए दो त्रिज्याओं से मिलके जो हिस्सा बनता है, जैसे मैं इसको इरेज कर देता हूं, मैं एक वापस से एक और सर्किल लूं, सॉरी वापस से अगर एक मैं सर्कल या वृत्त बना दूं, मान लो ये वृत्त है, ठीक है, तो इसके किन्हीं भी आप दो त्रिज्याओं को लीजिए, मान लो एक त्रिज्या ये ले लिया आपने, दूसरी आप कोई सी भी ले लो, मान लो दूसरी त्रिज्या ये ले ली, तो ये अब क्या बन गया, ये पूरा, ये बताना केवल रामदेवी बताएगी, ये पूरा वृत्त दो भागों में बट गया है कि नहीं, यस और नो? पूरा वृत्त हाँ दो भागों में बट गया है ना, तो ये दोनों जो दो भाग हैं दोनों ही त्रिज्य खंड कहलाते हैं। एक तो ये हो गया, ये त्रिज्य खंड हो गया, ठीक है, और नीचे वाला ये भी त्रिज्य खंड हो गया। इसका मतलब क्या है कि यदि कोई भी दो त्रिज्याओं की बात करूं तो दो त्रिज्याएं जो अगर उनको मिला दें तो वो पूरे वृत्त को दो भागों में बांट देती हैं, ठीक है, और उन दोनों भागों को हम त्रिज्य खंड कहते हैं। अब इनमें से जो बड़ा वाला है उसको हम दीर्घ त्रिज्य खंड कहते हैं क्योंकि वो बड़ा है, और जो छोटा वाला है उसको हम लघु त्रिज्य खंड कहते हैं। बस यही कॉन्सेप्ट था शायद जो आपने कल मिस किया था, कल मतलब लास्ट क्लास में इतना सही बताया था बस हमने कि दीर्घ त्रिज्य खंड क्या है और लघु त्रिज्य खंड क्या है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये था, ठीक है, वापस से इसी को यहीं से कंटिन्यू कर लेते हैं कि अभी तो ये हो गया, ठीक है, अभी मैं इसको इरेज कर दे रहा हूं यहां से। अब देखिए दो त्रिज्याओं से मिलकर बनाए ना, तो मैं क्या कर रहा हूं, उन त्रिज्याओं को ऐसे कर देता हूं, उनमें से एक त्रिज्या तो ये रही, ठीक है, जो दो त्रिज्याओं से मिलकर बना है, और दूसरी त्रिज्या ये रही। तो अभी तो जो ये एरिया ये होगा, ये अभी तो त्रिज्या खंड ही कहलाएगा ना ये वाला, ठीक है, अब भी तो ये त्रिज्या खंड ही कहलाएगा, क्योंकि एक तो ये त्रिज्या नंबर एक और त्रिज्या नंबर दो, मतलब दो रेडियस से मिलके बना है। अब भी तो त्रिज्या खंड है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अब ये सिंस ये डायमीटर है, व्यास है ना ये वाला, तो अगर पूरे की बात करूं तो पूरा व्यास हो गया, इसका मतलब ये इसको दो बराबर भागों में बांटेगा। तो जो हमारा स्टेटमेंट है कि जो वृत्त का व्यास है वह वृत्त को दो बराबर त्रिज्या खंड में विभाजित करता है। यस, दो, अगर ये त्रिज्या खंड नहीं होता, केवल ये होता दो बराबर भागों में, ठीक है, दो बराबर भागों में विभाजित करता है, बिल्कुल हाँ करता है, और दो बराबर वृत्तखंड में विभाजित करता है, वो भी सही है। तो तीनों ही केस सही है, ठीक है। जो किसी भी वृत्त का किसी भी व्यास की बात कर लीजिए, कोई सा भी व्यास, बहुत सारे व्यास हो सकते हैं, किसी भी व्यास की बात कर लीजिए, जो कोई भी व्यास उसको दो बराबर भागों में भी बांटेगा, दो बराबर त्रिज्या खंडों में भी बांटेगा और दो बराबर वृत्त खंडों में भी बांटेगा। ठीक है, आया समझ में? यस और नो? यस और नो। हाँ, क्योंकि बहुत ही सिंपल है ना, क्योंकि वो बिल्कुल बीचों बीच में होता है ना, इसीलिए व्यास जो होता है वो बिल्कुल बीचों बीच में होता है, इसीलिए। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर ये समझ में आया है तो चलिए, अच्छा अभी आपको शायद मेरी स्क्रीन दिखती बंद हो जाएगी, बस आपको कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा, कुछ सेकंड, बस कुछ सेकंड। हाँ, अभी शायद सभी को दिखने लग गई होगी। हाँ, अभी सभी को दिखने लग गई होगी। तो ये सीख लिया, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जो ये स्टेटमेंट था या जो कथन था वो सही था कि दो भागों में तो दो बराबर भागों में बांटता है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, चलिए अब हम आज का अगला कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम वृत्त के अलग-अलग भागों की बात करते हैं। ठीक है, अब उसमें वृत्त का उसको अभ्यंतर कहते हैं और एक होता है बहिर्भाग। ठीक है, अभी होता क्या है उसको समझेंगे। इंग्लिश में इनको इंटीरियर और एक्सटीरियर कहते हैं। अच्छा, इंग्लिश में जो बच्चा पढ़ा होगा उसके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि बिल्कुल सीधे सीधे शब्द लिख रखे हैं, इंटीरियर और एक्सटीरियर, अंदर और बाहर। तो हिंदी का भी मतलब यही होता है, हिंदी का भी मतलब लगभग यही होता है। चलिए देखते हैं। देखिए, जो वृत्त के अंदर का भाग होता है ना, जो वृत्त के अंदर की साइड का भाग होता है उसको हम अभ्यंतर कहते हैं। हिंदी का वर्ड है अभ्यंतर, मतलब इसका होता है अंदर ही। ठीक है, उसका मतलब होता है अंदर ही। तो वृत्त के अंदर वाले भाग को हम वृत्त का अभ्यंतर कहते हैं। ठीक है, जैसे ये वृत्त है मान लो, तो इसका जो ये अंदर वाला जो हाईलाइटेड पार्ट दिख रहा है आपको, उसको हम इस वृत्त का अभ्यंतर कहते हैं। वृत्त का ये इस सर्कल का इंटीरियर कहते हैं। ठीक है, बहुत ही आसान है ये तो, इसका इंटीरियर हो गया। अब फिर इसके जस्ट अपोजिट, अभी हमने अंदर वाले की तो बात कर ली, अब इसके बाहर भी तो बहुत सारा वो है ना, इस बाहर वाले को क्या बोलेंगे? तो इस बाहर वाले को बहिर्भाग कहते हैं। हिंदी में बहिर्भाग और इंग्लिश में हम इसको एक्सटीरियर कहते हैं। हिंदी में बहिर्भाग कहते हैं और इंग्लिश में इसको एक्सटीरियर कहते हैं। कि मान लो यदि, सॉरी, सॉरी सॉरी हाँ। मान लो यदि ये हमारे पास सर्कल है तो इस सर्कल के जो बाहर का हिस्सा है इसको हम इसका बहिर्भाग कहते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा है। जो वृत्त के अंदर है उसको अभ्यंतर कहेंगे या इंटीरियर कहेंगे, जो वृत्त के बाहर वाला हिस्सा है उसको हम बहिर्भाग कहेंगे। ये तो सीधे सीधे याद रखने वाली बात है, इसमें कोई इतना कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। अब अब मेन कॉन्सेप्ट ये आता है कि वृत्त जहाँ भी बना होता है, मान लो वृत्त आपकी कॉपी पे बना है, ठीक है, तो वह आपकी कॉपी के जिस पेज पे बना है ना उसको तीन भागों में बांट देता है वृत्त। कैसे कैसे? जैसे वृत्त बना लो तो जो वृत्त के अंदर का भाग है उसको तो हम कहेंगे वृत्त का अभ्यंतर, ठीक है, और एक तो वृत्त खुद होता ही है, जो वृत्त होता है वो तो होता ही है, और एक जो वृत्त के बाहर वाला भाग है उसको हम कहेंगे वृत्त का बहिर्भाग। समझे कि आपने मान लो कोई भी एक वृत्त बना लो आप अपनी कॉपी पे अपने उस पेज पर, तो वह उस पेज को तीन भागों में बांट देगा। एक तो वृत्त के अंदर वाला भाग उसको हम अभ्यंतर कहते हैं, एक वृत्त के बाहर वाला भाग जिसको हम वृत्त का बहिर्भाग कहते हैं, और एक जहाँ वृत्त बना होता है उसी उसको, जहाँ वृत्त बना होता है उसको तो हम वृत्त ही कहते हैं। आया समझ में? हाँ। अच्छा, अब इसके इससे क्वेश्चंस कैसे आते हैं? बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ही सिंपल सा है। कैसे कि मान लो ऐसे एक वृत्त दे दिया, ठीक है, वहाँ अब ये नहीं देगा, ये सारी चीज नहीं देगा। क्वेश्चन कैसे आता है, ये सारी चीज नहीं देगा। मान लो कहीं भी एक पॉइंट दे दिया कि मान लो एक पॉइंट पी है और आपसे पूछेगा कि पी कहाँ स्थित है, वृत्त के अभ्यंतर में, वृत्त पर या वृत्त के बहिर्भाग में, ठीक है। इसी तरह तो यहाँ तो क्लियरली दिख रहा है ये कहाँ है, वृत्त के अभ्यंतर में स्थित है, ठीक है। इसी तरह से और कैसे पूछ सकते हैं, और एक क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, मान लो इसी पर दे दे वृत्त के ऊपर, ठीक है, हाँ वृत्त के ऊपर एक बिंदु दे दे और पूछ ले कि ये बिंदु कहाँ स्थित है, तो सीधा सीधा ये वृत्त पर स्थित है, ऑन सर्कल, ठीक है। ऐसे बाहर आ गया तो उसके अभ्यंतर में, सॉरी उसके बहिर्भाग में, बाहर आ गया तो ये वृत्त के बहिर्भाग में या फिर एक्सटीरियर साइड में है। हाँ हाँ शिवानी बताइए, शिवानी राजेंद्र, अच्छा आपका नाम कुछ और है। हाँ
सर ये जो रेड पॉइंट है ये तो स्थित है ना?
परिधि पर ना,
सर।
हाँ हाँ बिल्कुल परिधि पर है, इसीलिए तो हम कह रहे हैं वो वृत्त के ऊपर स्थित है, बिल्कुल परिधि पर है, इसीलिए हम बोल रहे हैं वो वृत्त के ऊपर स्थित है, ठीक है। हाँ ठीक है, अब देखो ये तो बहुत ही आसान है, आपको ऐसे भी आसान लग रहा होगा, अगर अभी भी कुछ डाउट है तो चलिए क्वेश्चन कर लेते हैं। वैसे क्वेश्चन आसान आसान से, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें गलत मत करना, इसमें कोई भी गलत मत करना, बहुत ही आसान है। अच्छा ये तो मैंने अभी यही समझा दिया, मुझे तो नहीं पता था ये क्वेश्चन है, मैंने बिल्कुल यही समझाया है अभी। बहुत बढ़िया, इसमें गलत नहीं होना चाहिए देखो किसी का भी, एक तो सभी को आंसर करना है और सभी को सही आंसर करना है, जल्दबाजी में गलत मत कर देना। हाँ वही मैं कह रहा हूँ, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है।
नहीं, अभी काफ़ी बच्चे हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है। अभी आधे बच्चों ने आंसर किया है केवल। अभी केवल आधे बच्चों ने ही आंसर किया है। बहुत बढ़िया। हम्म बहुत बढ़िया, शाबाश। बहुत बढ़िया। दस सेकंड रोक रहा हूँ, क्योंकि ये तो बहुत ही आसान है ना, देखते ही पता चल रहा है। दस सेकंड रोक रहा हूँ। दस सेकंड्स और हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। अगर किसी ने आंसर नहीं किया है तो दस सेकंड्स है आपके पास। बहुत बढ़िया, शाबाश। पाँच seconds, five, four, three, two, one, समय समाप्त। अच्छा अभी भी ना, हाँ जी हाँ ठीक है, आंसर आया, हाँ आंसर जिसने दिया वो ठीक है। अभी भी अच्छा दो बच्चे ऐसे हैं जिसने एक ने ऑप्शन ए किया है, एक ने ऑप्शन बी आंसर किया है। आप बताओगे किस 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 बच्चे ने किया है? ऐसे ही बता दो, ईमानदारी से बता दो किसने ऑप्शन ए पे टिक किया है। अपना नाम लिख दो कमेंट में, चलेगा। कोई लिख रहे हैं? क्योंकि किसी ने तो आंसर किया है। आंसर ए किसने किया है? अच्छा सही और गलत के बारे में ज़्यादा वो नहीं करेंगे, घबराओ मत, बस ऐसे ही बस जानना है कि आपने क्या सोच के किया, ऐसे ही पूछना है। इसमें ना कोई नंबर मिल रहे, ना मैं किसी को डांट रहा। अच्छा आप तो कमेंट में सारे ही लिख रहे हैं क्या? चलो कोई बात नहीं, ठीक है, अगर आपको समझ में आ जाए तो वही बढ़िया। देखिए तो सीधा सीधा दिख रहा है ना, यही तो अभी समझाया था, ये वृत्त के ऊपर ही तो है, ऊपर मतलब वृत्त की परिधि पर, बिल्कुल वृत्त की परिधि पर जो स्थित है वही वृत्त के ऊपर स्थित है। तो बिंदु पी हमें क्लियरली दिख रहा है, तो वृत्त के ऊपर स्थित है, तो वृत्त पर स्थित है, ऑन सर्कल, ठीक है। अच्छा इसमें ना आपको पता है कंफ्यूजन कहाँ होता है, आप इनके नाम भूल जाते हो कि अंदर वाले भाग को क्या कहते हैं, अभ्यंतर, ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। और बाहर वाले भाग को क्या कहते हैं, बहिर्भाग, तो ये आपको याद रखने हैं। कई बार आप नाम भूल जाते हो इसलिए कंफ्यूजन होता है, इसलिए सभी बच्चे इसका नाम तो याद ही रखेंगे। चलिए तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। एक और क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये भी आसान है, लेकिन ये डायग्राम चित्र नहीं दिया गया आपको, ये आपको थोड़ा सा सोचना है। ये भी बहुत ही आसान है वैसे, इसमें भी कोई कठिनाई नहीं है, बहुत ही आसान है। बस ये पूछा है आपसे कि जो वृत्त का केंद्र है वह कहाँ स्थित होता है, और ये सबको पता है केंद्र क्या होता है, और ये सबको पता है कि केंद्र कहाँ स्थित होता है, बस आपको आंसर करना है। बहुत ही आसान है ये भी। हाँ बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। दो बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया, दो बच्चे और हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। दो बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है, जल्दी से आंसर करो। बहुत बढ़िया, शाबाश।
एक और है, दस सेकंड्स है आपके पास, ओनली टेन सेकंड्स हैं ओनली। अच्छा, निखिल राजपूत के नाम से जो भी बच्चा है, आपका नाम क्या है? बाकी भी टेन सेकंड्स हैं, आप आंसर कीजिए। आप कमेंट में अपना नाम लिख दो, निखिल के नाम से जो भी बच्चा है। Five seconds, five four three two one, समय समाप्त। अच्छा मानसी, आपकी पहली दूसरी क्लास है क्या आज? ऐसे ही बस ऐसे ही पूछ रहा हूँ, मैं बता भी दूँगा उसका रीजन मैं क्यों पूछ रहा हूँ, आप बस यस बताओ, पहली या दूसरी क्लास है क्या आपकी? ठीक है, कोई बात नहीं, मैं बस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब भी आंसर होता है ना वो पोल में करना होता है, और जब पोल बंद हो जाए तब आप कमेंट में लिख सकते हो। आपने क्या पहले ही कमेंट में लिख दिया, ठीक है, आपने पहले ही कमेंट में लिख दिया, इसलिए अब आपका आंसर सही है नहीं मैं उसकी बात नहीं कर रहा, बस मैं ये बता रहा हूँ कि जब तक पोल ऑन होता है ना, चालू होता है, तब आप कमेंट में कोई भी बच्चा आंसर नहीं लिखेगा। पोल बंद होने के बाद आप अगर चाहो तो कमेंट में आंसर लिख सकते हो, ठीक है। हाँ जी, अच्छा दो बच्चों ने तो इसमें कमेंट में आंसर गलत दिया है शायद, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन क्या था, वृत्त का केंद्र कहाँ स्थित होता है? अच्छा मैं अगर वृत्त बना दूँ, ये मान लो एक वृत्त है, ठीक है, तो इसका केंद्र तो यहाँ होता है ना। अगर केंद्र ये है तो ये तो इसका कौन सा होता है, अभ्यंतर होता है, इंटीरियर होता है, ये तो इसका अभ्यंतर भाग होता है, इंटीरियर होता है, और ये होता है इसका एक्सटीरियर या फिर बहिर्भाग। अब केंद्र तो हमेशा इसके अंदर ही तो स्थित होता है, अगर अंदर स्थित होता है तो इसका मतलब तो ये हो गया वो तो अभ्यंतर में है, ठीक है, अभ्यंतर में है तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आया क्या? बस इस, इसका कॉन्सेप्ट इतना ही था। अब अगला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। ये समझ में आया वृत्त का अभ्यंतर क्या होता है, बहिर्भाग क्या होता है, और वृत्त के ऊपर कैसे स्थित होता है कोई भी बिंदु। ये सब हाँ, अच्छे से आया ना, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, सभी के समझ में आ गया। तो चलिए फिर नया कॉन्सेप्ट सीखते हैं जो कि आपका सुना हुआ भी होगा, जाना पहचाना लगेगा आपको। वृत्त की परिधि के बारे में पढ़ते हैं। जो परिधि होती है उसी को हम परिमाप भी कहते हैं। परिमाप क्या होता है? उसके चारों एयर का, चारों साइड का टोटल लेंथ को अगर जोड़ लें, चारों साइड की। अब चारों साइड की लेंथ क्या होती है किसी वृत्त की? उसकी परिधि तो होती है। तो जो वृत्त की परिधि होती है वही वृत्त का परिमाप होता है, कुछ भी अलग नहीं है।
ठीक है, चलिए अब देखते हैं फिर वृत्त की परिधि क्या होती है। देखिए सिंपल था जो मैंने अभी बताया था, परिधि क्या होती है कि जो संपूर्ण वृत्त की लंबाई है, संपूर्ण वृत्त की लंबाई है उसे हम परिधि कहते हैं। मतलब मतलब मान लो एक ये वृत्त है, ठीक है, अच्छा ठीक है, ऐसे मान लेना गोल सा एक वृत्त बना है, अगर मैं इसकी परिधि निकालूं तो देखिए परिधि जनरली निकालते कैसे, इसको आप चारों साइड से नाप लो, या आप चारों साइड से नहीं नापो तो क्या करो, आप यहाँ से इसको कट कर लो, किसी भी एक वृत्ताकार जो भी है। अब वृत्ताकार वो क्या होती है, जैसे जनरली कड़ा देखा होगा ना आपने, कड़ा पहनते हैं ना लोग हाथ में, वो कड़ा होता है। अगर आपको उसकी टोटल परिधि नापनी है तो शायद ऐसे नापना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो आप उसको काट लो और काट के ऐसे सीधा कर लो, ठीक है। तो ये जो सीधी लंबाई होगी उसकी, वही इस वृत्त की परिधि कहलाती है, वही इस वृत्त की परिधि कहलाती है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ऐसे ना हर चीज को काटना पॉसिबल नहीं है, हर चीज को काट के और ऐसे नापना पॉसिबल नहीं है। तो इसका इसलिए इसके लिए क्या है कि इस परिधि को ना हम एक फॉर्मूला या एक सूत्र से गण, गणना करते हैं या कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो संपूर्ण वृत्त की जो लंबाई होती है उसे हम परिधि कहते हैं। ये जो पूरी लंबाई है इसको परिधि कहेंगे, ठीक है। अब जो परिधि है उसी उसे ही हम वृत्त का परिमाप कहते हैं, यही मैंने आपको बताया था। अब जो आप फॉर्मूले की बात कर लेते हैं, जो मैंने बताया था ना कि हर बार उसको काटना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, काटना संभव नहीं है, तो इसके लिए क्या करते हैं, हमें रेडियस तो हम हर किसी की निकाल सकते हैं। अगर आपके पास वृत्त है तो रेडियस तो आपको पता ही होगी कि अगर वृत्त है तो उसकी रेडियस तो नाप भी सकते हो आप। अगर उसकी रेडियस पता चल जाए या उसका जो त्रिज्या है वो पता चल जाए तो उसका जो परिमाप होता है वो होता है टू पाई आर, ठीक है। अब आप में से काफी बच्चों को पता होगा कि पाई क्या है, लेकिन अभी भी कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूजन में होंगे कि सर ये पाई क्या आ गया है, क्या ये पाई। देखिए पाई भी एक तरह से एक संख्या ही होती है। हाँ जी, जैसे एक दो तीन, जैसे ये सब संख्याएँ होती हैं, ऐसे ही पाई भी एक संख्या होती है जिसका मान होता है, ये इसका मान हमेशा फिक्स होता है। जैसे एक का मान भी तो फिक्स है ना, इसी तरह से पाई का मान भी हमेशा फिक्स होता है, जो कि होता है बाईस बटे सात, ठीक है। अब आपको लगेगा सर इसका मान तो मैं निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकते हो आप, बाईस बटे सात में भाग देते जाओ। अच्छा, अगर इसकी पता है अच्छी बात क्या है कि आप इसमें भाग देते जाओ, ये भाग जाते ही जाएगा, कहीं भी खत्म नहीं होगा। आप कोशिश करना, घर पे कभी कोशिश करना बाईस में सात का भाग देने की। जब आप कोशिश करोगे ना तो आपको लगेगा कि ये भाग तो जाता ही जा रहा है, कहीं भी खत्म नहीं हो रहा। खत्म होने का मतलब कि शेषफल जीरो कहीं नहीं आ रहा, रिमाइंडर जीरो कहीं भी नहीं आ रहा। इसलिए इसलिए इसका वैल्यू वैसे फिक्स तो है, बाईस बटे सात है। अगर मैं पॉइंट्स की बात करूं, दशमलव की बात करूं, तो जनरली हम तीन पॉइंट एक चार, तीन पॉइंट एक चार ये वैल्यू रखते हैं दशमलव में, ठीक है। अब आपका डाउट होगा कि सर इनमें से कौन सी वैल्यू पिक करनी है। देखिए आप कोई सी भी वैल्यू ले सकते हो, ज्यादातर तो क्या है क्वेश्चन में दिया हुआ होता है, ज़्यादातर तो क्वेश्चन में दिया हुआ होता है कि आप बाईस बटे सात ले तीन पॉइंट एक चार ले। अगर नहीं है तो आगे हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और मैं आपको समझा दूँगा कि कब आपको बाईस बटे सात लेना है और कब आपको तीन पॉइंट चौदह लेना है। ठीक है? यहाँ तक समझ में आया क्या? यहाँ तक समझ में आया? ये तो बहुत ही सिंपल था ना। परिमाप परिमाप क्या होता है वो बताया, परिमाप को formula simple two pi are. अब यहाँ जो पाई है वह एक कांस्टेंट होता है, इसको नियतांक भी बोलते हैं क्योंकि इसकी जो वैल्यू है या इसका जो मान है वह फिक्स होता है हमेशा, और वो कितना होता है बाईस बटे सात, या फिर अगर दशमलव की बात करें तो तीन पॉइंट चौदह। ठीक है, चलिए तो अब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है, इसमें आपको पेन उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना आसान सवाल है। क्वेश्चन क्या है? अच्छा मैं अभी कमेंट्स बंद कर देता हूँ क्योंकि कुछ बच्चे ना कमेंट में आंसर कर देते हैं, इसलिए मैं अभी के लिए कमेंट बंद कर रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, जब तक कि पोल चालू है। क्वेश्चन ये है कि यदि वृत्त का परिमाप 17 सेंटीमीटर है तो आपको वृत्त की परिधि बतानी है कि परिधि कितनी होगी। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सभी बच्चे बताएँगे। हाँ कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन ये है कि यदि वृत्त का परिमाप 17 सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि क्या होगी। बहुत बढ़िया, एक बच्चे ने आंसर किया है। अच्छा बाकी के बच्चे कंफ्यूज हो गए क्या? केवल एक बच्चे ने आंसर किया है, केवल एक बच्चे ने आंसर किया है। हाँ अभी आंसर आने लगा है, दो बच्चों ने कर दिया है, बहुत बढ़िया, हाँ शाबाश, अभी आंसर करने लगे हैं बच्चे। ठीक है, ठीक है, मैंने अभी अभी समझाया था इन दोनों के बारे में, परिमाप क्या होता है, परिधि क्या होती है। अगर आपको वो याद होगा, ध्यान दिया होगा अगर आपने, तो आप बहुत ही आसान है, इसका आंसर करना बहुत ही आसान है। ठीक है, 20 सेकंड्स और है, 20 सेकंड्स है, आपको इसका आंसर करना है, 20 सेकंड्स है, 10 सेकंड्स और बचे हैं, 10 सेकंड्स और हैं, 5 seconds, 5 4 3 2 1, समय समाप्त। अच्छा मुझे नहीं पता है कि ये इतना कंफ्यूज हो गया, इसमें भी दो बच्चों ने गलत आंसर किया है, वो पता नहीं क्यों किया है। ये तो बहुत ही आसान है ना। ठीक है, मैं अभी चैट ऑन कर देता हूँ, अगर आपको चैट में कुछ लिखना है तो मैं अभी चैट ऑन कर दिया मैंने। हाँ ये तो बहुत ही आसान है ना, मैंने अभी यही तो बताया था कि वृत्त की जो परिधि होती है वही उसका परिमाप होता है, दोनों एक ही बात है। वृत्त के लिए जो परिधि है वही परिमाप है।
अगर आपको ये याद होगा तो परिमाप सत्रह है तो परिधि भी तो यही होती है इसकी, परिधि कुछ अलग थोड़ी ना है। अगर ऐसा है तो ये भी तो सत्रह सेंटीमीटर हो जाएगी, क्योंकि जो परिधि है वही परिमाप है, ये दो अलग अलग चीज़ नहीं है, बस शब्द अलग अलग हैं, दोनों का मतलब एक ही है। ठीक है, ये बहुत ही आसान था, ये किसी का गलत नहीं होना चाहिए था। ठीक है तो हाँ जी, ये आसान था और इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, बिल्कुल। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसका आंसर भी आपको कमेंट में नहीं करना है, पोल सेक्शन में ही करना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आंसर पोल सेक्शन में ही करना है। फिर से मैं कमेंट्स ऑफ़ कर रहा हूँ इसी वजह से, कमेंट में या चैट में आप नहीं लिख पाओगे। यहाँ थोड़ा सा आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। अच्छा देखो यहाँ पाई की वैल्यू क्या लेनी है वो भी दे रखा है। मैंने वही बताया कि ज्यादातर क्वेश्चंस में आपको दिया हुआ होगा कि पाई क्या लेना है। अगर नहीं दिया होगा मैं इसमें भी समझाऊँगा कि हमने बाईस बटे सात ही क्यों लिया। क्वेश्चन ये है कि यदि एक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो उस वृत्त की परिधि क्या होगी। ये आपको कॉपी पेन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। कॉपी पेन का इस्तेमाल कीजिए और इसका आंसर बहुत ही आसानी से आ जाएगा। कॉपी और पेन का इस्तेमाल कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा आराम से। फॉर्मूला याद ही होगा, फॉर्मूला तो एक ही पढ़ा है हमने अभी तक, वही लगाना है इसमें परिधि का। अच्छा सूरज कुमार के नाम से जो भी बच्चा है प्लीज म्यूट कर लीजिए अपने आप को।
सर पोल नहीं आया अभी तो।
वही मैं देख रहा हूँ, पोल क्यों नहीं आया, क्योंकि मुझे भी दिखाई नहीं दे रहा। ठीक है मैं दोबारा से वो कर देता हूँ, एक मिनट बस। शायद कुछ तो प्रॉब्लम हुई है, अभी दिख जाएगा अगर नहीं दिखा ना। हाँ अभी दिख गया होगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अभी सभी को दिख गया होगा पोल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बस आपको ये बताना है कि जो ये वृत्त है जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है उसकी परिधि क्या होगी, बस इतना सा बताना है, बहुत ही सिंपल है।
वही।
गर्वित सैनी, मूलिक गर्वित सैनी, आप म्यूट कर लीजिए प्लीज़ अपने आप को। ठीक है। अच्छा इसमें पंद्रह सेकंड और रुकते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है इसमें डिस्कस करते करते पंद्रह सेकंड और वेट करते हैं, फिफ्टीन सेकंड्स और वेट करते हैं, उसके बाद हम इसको डिस्कस करेंगे। जल्दी से आंसर दीजिए जिसने आंसर नहीं किया है, जल्दी से आंसर कीजिए। दस सेकंड्स और हैं, टेन सेकंड्स है आपके पास, जल्दी से आंसर कीजिए। टेन सेकंड्स हैं, five seconds, five four three two one, समय समाप्त। अच्छा मैं अभी चैट ऑन कर देता हूं। अभी हमने सबने पढ़ा ना, वृत्त की परिधि क्या होती है, कोई बताएगा? वृत्त की परिधि के जो फॉर्मूला है वो क्या होता है?
सर दो गुना पाई।
दो गुना पाई, बस इतना ही,
सर दो गुना पाई आर.
पाई आर, बिल्कुल। या इसको टू पाई are से भी याद रखते हैं, टू पाई are ऐसे भी याद रखते हैं। आपकी मर्जी है, आप जैसे याद रखना चाहो ऐसे रख सकते हो। अच्छा परिधि ये होती है। अब आर क्या है? आर यहाँ इसकी त्रिज्या है ना, आर तो इसकी त्रिज्या है। अगर इसकी त्रिज्या पता है तो परिधि तो आसानी से निकाल सकते हैं। त्रिज्या कितनी है? सेवन सेंटीमीटर, तो रखिए सारी वैल्यू। दो गुना पाई का मतलब बाईस बटे सात और आर का मतलब सेवन। ठीक है, अब क्या है? अब तो ये बहुत ही आसान हो गया। कैसे? कि सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा। अगर ऐसा है तो बाईस इंटू दो कितना होगा? ये होगा फोर्टी फोर सेंटीमीटर, चौवालीस सेंटीमीटर, फोर्टी फोर सेंटीमीटर। अच्छा यहाँ एक जो बताया था मैंने, हाँ बताया था ना, टू पाई are होती है जहां आर इस वृत्त की त्रिज्या होती है। ये हाँ ये किया था मेंशन। तो चौवालीस इसका आंसर है, यस ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। अब कैसे होगा? टू पाई आर फॉर्मूला लगा दीजिए, बहुत ही आसान है। आर की वैल्यू रखिए, सॉरी हाँ आर की वैल्यू रखिए और आपका परिधि की वैल्यू या परिधि परिधि का मान आराम से आ जाएगा। ये बस फॉर्मूला लगाना था, ठीक है। अच्छा इसमें भी काफी बच्चों ने पता नहीं केवल 22 ही आंसर किया था, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी नहीं ऑप्शन डी आंसर होगा, ठीक है। टू पाई are जब आप लगाओगे। चलिए अब क्या करते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं। ये हाँ इसमें उल्टा है, इसमें आपको परिधि दे रखी है और आपको ये बताना है कि परिमाप क्या होगा। परिधि दे रखी है और परिमाप पूछा है आप, सॉरी परिमाप दे रखा है और आपसे त्रिज्या पूछी है, सॉरी सॉरी हाँ परिमाप दे रखा है, परिमाप कह लो उसको, परिधि कह लो, कुछ भी कह लो, वो दे रखा है और आपसे त्रिज्या पूछी है कि त्रिज्या क्या होगी। अच्छा मैं फिर से चैट बंद कर रहा हूं ताकि आप लोग चैट में आंसर ना करो, केवल पोल में ही आंसर करना है।
जल्दबाजी नहीं करनी है इसमें भी। इसमें भी जल्दबाजी नहीं करनी है। बहुत बढ़िया। आंसर हाँ आंसर तो आना स्टार्ट हो गया। ओके। सभी बच्चे आंसर करेंगे। सभी बच्चे आंसर करेंगे। ठीक है। ठीक है। जल्दी से आंसर कीजिए। अब काफ़ी टाइम हो चुका है। हम्म, इस क्वेश्चन के लिए काफ़ी था वो टाइम जितना अभी तक हमने लिया है। 20 सेकंड्स और रुकते हैं। 20 सेकंड्स और वेट करते हैं फिर हम इसको डिस्कस करेंगे। 20 सेकंड्स और है आपके पास। 15 सेकंड्स 15 सेकंड्स और बचे हैं। 10 सेकंड्स बचे। लास्ट 10 सेकंड्स है जल्दी से आंसर कीजिए। लास्ट 10 सेकंड्स बचे हैं। Five seconds five four three two one समय समाप्त। अच्छा सॉरी आज बार बार डिस्टर्बेंस हो रहा है हाँ। देखिए अच्छा अभी चैट ऑन कर रहा हूँ। चैट में वैसे आंसर जिन्होंने दे दिया वो तो भले ही मत करना। अगर किसी को कुछ लिखना हो तो वो लिख सकता है हाँ। अभी आते हैं वृत्त का परिमाप। अच्छा इसमें हमें ये पता था कि जो वृत्त का परिमाप होता है वो होता है टू पाई are, जहाँ आर उसकी क्या है, त्रिज्या। ये क्या है, टू पाई are होता है। अब यहाँ आर क्या है, यहाँ आर होता है इसकी त्रिज्या, ठीक है। तो अगर हमें त्रिज्या दे रखी हो तो हम परिमाप तो आसानी से निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ तो उल्टा हो गया, यहाँ तो परिमाप ही दे रखा है और हमसे त्रिज्या पूछ ली। तो परिमाप तो ये होता ही है ना। अगर ये परिमाप हमारे हिसाब से होता है फॉर्मूला, और क्वेश्चन में दे रखा है कि ये है 21 पाई के बराबर, तो इसका मतलब ये 21 पाई के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ से फिर हमें कैसे इसको सॉल्व करते हैं, चलिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। पाई से पाई कैंसिल हो गया, अब आर की वैल्यू क्या होगी? आर बराबर हो जाएगा इक्कीस बटे दो। अब इक्कीस में आप दो का भाग आराम से लगा सकते हैं। दो का भाग लगाया, एक बार गया, दो एक कम दो, ठीक है? ये ज़ीरो, यहाँ से एक यहाँ लिया, अब एक में भाग जाता नहीं है, इसलिए ज़ीरो करेंगे, ठीक है? फिर अब क्या, फिर यहाँ से क्या हो रहा है, एक में नहीं जा रहा तो अब पॉइंट लग जाएगा, ठीक है? पॉइंट लग गया तो यहाँ ज़ीरो ले ली और ये आ गया दस, ठीक है? अच्छा मैंने ये भी ऐसे ही समझा दिया, कहीं किसी बच्चे को इसको समझने में परेशानी हो रही हो, इक्कीस में दो का भाग कैसे देंगे, तो ये आप आसानी से दे सकते हो और ये आएगा आपका 10.5 सेंटीमीटर। Are क्या आ गया? 10.5 सेंटीमीटर। Are क्या है? आर त्रिज्या है इसकी। आर क्या है? त्रिज्या या रेडियस है। और यही तो आपसे पूछा है कि इस वृत्त की त्रिज्या क्या है, तो वो तो आ गया 10.5 ऑप्शन ए आंसर है, ऑप्शन ए आंसर है, ठीक है। अब यहाँ तक बताइए आपको समझ में आया कि वृत्त की जो परिधि या जो परिमाप है उसका फॉर्मूला क्या होता है और उससे हम अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं। सभी बच्चे बताएँगे यस और नो, सभी बच्चे लिख के बताएँगे यस और नो। अभी कुछ ही बच्चों ने बोला है, शिवानी, टीना और निखिल, तीन ही बच्चों को समझ में आया, बाकी को नहीं आया क्या? अच्छा डाउट हो तो बता देना, ऐसा नहीं है कि आप डाउट नहीं पूछ सकते, बिल्कुल पूछ सकते हो, ऐसा नहीं है, जबरदस्ती नहीं है, आप यस बोलो। अगर आपका डाउट है तो आप अपना डाउट पूछ लेना। अच्छा अभी भी सभी बच्चों ने यस नहीं बोला है, मैं वेट कर रहा हूं जब तक कि सभी बच्चे यस नहीं बोलते हैं। अगर समझ में नहीं आया है तो आप नो भी बोल सकते हो, ऐसा नहीं है। अच्छा ठीक है, अभी काफी बच्चों ने बोल दिया है, तो चलिए फिर हम आज की उसमें आगे बढ़ते हैं। अच्छा अब आता है, अभी तो हम किसके बारे में पढ़ रहे थे? वृत्त के बारे में। अब हम बात करेंगे कि यदि अर्धवृत्त हो, यदि वृत्त का आधा ही हिस्सा हो तो उसकी अलग-अलग चीजें हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसकी परिधि के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। अब पहले तो अर्धवृत्त क्या होता है, ये भी तो क्वेश्चन आएगा। देखिए वृत्त का आप कोई सा भी व्यास ले लीजिए और उस व्यास के हिसाब से वृत्त को दो बराबर भागों में बांट दो, ठीक है, ठीक है। आपको जैसे ये पता, पता भी है कि जो वृत्त का व्यास है वह वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है, और जो दो बराबर भाग होते हैं वही अर्धवृत्त कहलाते हैं, ठीक है, वही अर्धवृत्त कहलाते हैं। जैसे ये एक वृत्त हो गया, ठीक है, और इसका पी क्यू जो ये है रेड वाला, पी क्यू जो है वो इसका व्यास हो गया। अब ये देख सकते हो, एक तो ये भाग हो गया इसका पहला, दूसरा ये भाग हो गया, तो ये दोनों भाग इसके क्या कहलाते हैं? अर्धवृत्त। इन दोनों को हमने यहाँ अलग-अलग करके भी दिखाया है। इस डायग्राम में तो जुड़े हुए हैं, यहाँ ये अलग-अलग हैं, एक अर्धवृत्त ये रहा और एक अर्धवृत्त ये रहा, ठीक है। तो दोनों ही क्या है, दोनों ही इसके बराबर के हिस्से हैं, इसलिए इनको हम अर्धवृत्त कहते हैं। अगर ये बराबर के हिस्से नहीं होंगे तो हम इसको अर्धवृत्त नहीं कहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बराबर के हिस्से हैं तो ही अर्धवृत्त कहेंगे।
ठीक है, चलिए, अगर ये अर्धवृत्त है तो अब इसकी परिधि की बात कर लेते हैं। परिधि होती क्या है, उसके चारों चारों साइड का क्या होता है, टोटल योग कितना है, चारों साइड की लंबाई कितनी है। ठीक है, अब वो कैसे निकालते हैं, देखिए अगर मैं इसको पूरा बनाना चाहूँ, अच्छा सॉरी ये गोल बना लो, मान लो ये पूरा वृत्त होता तो पूरा कुछ इस तरह का होता, और पूरे की परिधि क्या है कोई बता सकता है? पूरे की परिधि क्या होती है, वृत्त की परिधि, पूरे वृत्त की परिधि क्या होती है? बोल के बता दो, कमेंट में लिख के बता दो, जैसे भी आप चाहो। पूरे वृत्त की परिधि कितनी होती है जल्दी से बताइए, कोई बता रहे हैं? पूरे अभी तो पढ़ा है हमने परिमाप के बराबर, पर उसका एक फॉर्मूला पढ़ा था ना अभी, बिल्कुल अभी फॉर्मूला पढ़ा था ना वृत्त की परिधि, बिल्कुल टू पाई are, सही बात है। ठीक है, वृत्त की परिधि टू पाई are, मतलब यदि मैं इसको ऐसे चारों साइड से नापता, इसको ऐसे चारों साइड से नापता यूँ, ठीक है, तो वो होता है टू पाई are. ठीक है, लेकिन अभी क्या कर रहा हूँ, अभी मैं इसको चारों साइड से नहीं, केवल इसके आधे को ही माप रहा हूँ, ये वाला, इस वाले को माप रहा हूँ, केवल इस वाले को, आधे को। अगर ये पूरी टू पाई are थी तो इसका आधा कितना हो जाएगा, two pi r upon two, मतलब दो हिस्सों में बट जाएगा, तो दो से दो कट जाएगा, तो ये इसका आधा बचेगा पाई आर. ठीक है, अब आपको लगेगा कि सर फिर क्या पाई आर होती है कि इसकी परिधि? नहीं, पाई आर नहीं होती। अभी आपको पूरा समझना है। देखिए जब ये दो हिस्सों में बट गया और हमें इसके चारों साइड की लंबाई चाहिए, तो अभी तो हमें केवल यही लंबाई मिली है ना। अच्छा मैं इसको अब पूरे को इरेज कर देता हूँ, अब मैं इस पूरे को इरेज कर देता हूँ ताकि आप अब और अच्छी तरह से समझ सको। अभी तो हमें बस ये लंबाई मिली है ना, पाई आर तो ये वाली है। अब इसके साथ साथ अगर डायग्राम में देखोगे तो ये भी तो लंबाई है, अब ये कट गया तो ये वाला भी तो हिस्सा दिख जाएगा ऊपर की साइड ही। जब तक ये कटा नहीं था तो ये वाला हिस्सा अंदर की साइड था, इसलिए हम उसको नहीं काउंट कर रहे थे। लेकिन अब जब ये कट गया है तो ये जो हरे वाला हिस्सा है, ग्रीन वाला हिस्सा, ये भी तो अब दिखेगा ना, तो इसकी लंबाई भी मापनी पड़ेगी हमें इसके परिमाप में। यस और नो? यस और नो? इसकी भी लंबाई नापनी पड़ेगी ना हमें इसके परिमाप में। देखो जब तक कटा नहीं था तब तक हमने नहीं नाप पाता, तब तक तो ये अंदर की साइड था ना, और ये पूरा इस तरह से वृत्त था। समझ नहीं आया? अच्छा ठीक है, ठीक है, देखिए मैं ये समझा रहा हूँ, ठीक है कोई बात नहीं, मैं दोबारा से समझा देता हूँ। जब तक ये पूरा हिस्सा था इस वृत्त का, इस वृत्त का जब तक ये पूरा हिस्सा था तो हम इसको बोल रहे थे कि टू पाई are है, तब हमने ये नहीं देखा था कि इसको, इसको भी काउंट करें। क्यों? क्योंकि ये इसके अंदर की साइड रह गया था, वृत्त के अंदर की साइड था, जबकि जो परिधीय परिमाप होता है उसके बाहर की जो चारों साइड की लंबाई है वो होती है।
ठीक है, अभी हमने क्या किया, अभी हमने इसको अर्धवृत्त बना दिया और इसको इतना ही हिस्सा रह गया ये। अब इतना हिस्सा रह गया तो इसमें हम एक तो हमें इसकी ये वाली लंबाई चाहिए, ठीक है, और जो परिमाप होता है क्या होता है, उसकी चारों साइड की लंबाई ना, तो अभी तो केवल ये वाली लंबाई आई है, चारों साइड की थोड़ी ना आई। चारों साइड की लंबाई के लिए हमें ये लंबाई भी तो पता होनी चाहिए ना, तभी तो इस अर्धवृत्त की चारों साइड की लंबाई आएगी। तो इसकी अभी हमने निकाली थी नीचे वाले इसकी पाई आर रेड वाले की। अब इसकी कोई बता सकता है इसकी कितनी होगी? यहाँ से यहाँ तक क्या है ये? एक त्रिज्या है आर, और यहाँ से यहाँ तक भी ये त्रिज्या है वो भी है आर, तो ये टोटल कितनी होगी कोई बताएगा? ये टोटल कितनी होगी? ग्रीन वाली जो लंबाई है, ग्रीन वाली जो लंबाई है वो टोटल कितनी हो गई? आर स्क्वायर नहीं, आर स्क्वायर थोड़ी होगी। अरे एक आर है दूसरी आर है, तो टोटल कितनी होगी? सिंपल जोड़ दो ना दोनों को। हाँ एग्जैक्टली आर प्लस आर, ये तो बहुत ही सिंपल है ना, टू are. ठीक है, तो ये टू are है और नीचे वाली पाई आर है, तो टोटल इसकी जो परिधि है वो हो जाएगी pi r plus two r, ये होगी, ये होगी इसकी। अच्छा, अगर अभी भी समझ में नहीं आया हो तो मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ। देखिए दोनों की अलग अलग कॉन्सेप्ट था, हमने दोनों चीजें निकाल ली। एक तो ये नीचे वाली जो ब्लू कलर से है ना, इसका मान है पाई आर, और जो ये रेड वाली लंबाई है, ये पूरी रेड वाली जो लंबाई है ये वाली यहाँ से लेके और यहाँ तक, ये है टू are. ठीक है, अब हमने इसमें जोड़ा क्यों वो मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए परिधि क्या होती है, चाहे आयत की परिमाप या परिधि, चाहे आयत की निकालो, वर्ग की निकालो, वृत्त की निकालो, अर्धवृत्त की निकालो, किसी की भी निकाल लो, परिधि का मतलब होता है, परिमाप का मतलब होता है उसके चारों साइड की लंबाई। अब इसमें चारों साइड क्या है, उसके सभी साइड्स की लंबाई। अब अर्धवृत्त में क्या है, एक तो ये नीचे वाला हिस्सा है, ये वाला, ये जो ब्लू कलर से दिख रहा है ना, अभी मैं इसको ग्रीन कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ, एक तो ये वाला हिस्सा है पूरा, तो इसकी लंबाई तो है पाई आर, ये हमने निकाल ली थी। और क्या है, और इसका ये वाला भी तो हिस्सा है, ठीक है, ये हो गया इसका टू are, तो क्या हो जाएगा पाई आर, दोनों को जोड़ दो, pi r plus two r, यही इसकी क्या हो जाएगी, ये अर्धवृत्त की परिधि या परिमाप कहलाएगा। अब बताइए ये समझ में आया कि नहीं? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, बस आपको पता रहना चाहिए कहाँ से आया। सभी बच्चे बताएँगे, सभी बच्चे बताएँगे समझ में आया या नहीं आया। अच्छा मैं फिर से बता देता हूँ बच्चे गलती कहाँ करते हैं, मैं इसको पूरे को इरेज करके ना बता देता हूँ। देखिए पूरे वृत्त की जो परिधि होती है वो होती है टू पाई आर, तो अर्धवृत्त की परिधि ना वो केवल पाई आर लिखते हैं, जबकि पाई आर नहीं, पाई आर नहीं होती। सॉरी क्या हुआ, डाउट है क्या आपका?
नहीं, ठीक है। पाई आर नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि उसके साथ साथ अब ये लंबाई भी तो जुड़ेगी ना परिधि में तो। और ये लंबाई कितनी है? टू are तो pi r plus two r ऐसे होती है। ठीक है, अब मैंने इतने डिटेल में क्यों समझाया? मैं डायरेक्ट फॉर्मूला भी बता सकता था, क्योंकि डायरेक्ट फॉर्मूला याद करना ना थोड़ा सा कठिन होता है। अब आपको उसका मतलब समझ में आ गया ना, अर्धवृत्त की परिधि का मतलब क्या है? कि आप इस नीचे वाले की लंबाई पता करोगे और इस ऊपर वाले इसकी लंबाई पता करोगे और दोनों को जोड़ दोगे। तो pi r plus two r. Yes, ठीक है ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। ये आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन है कि यदि वृत्त की त्रिज्या सेवन सेंटीमीटर है तो अर्धवृत्त की परिधि बतानी है आपको, ये ध्यान रखना है। यहाँ अर्धवृत्त की परिधि बतानी है और इसका आंसर कहाँ करना है, इसका आंसर आपको पोल सेक्शन में करना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। क्वेश्चन ये भी आसान है, अगर वो जो फॉर्मूला भी पढ़ाया था अगर वो आपको याद है तो बस फॉर्मूला अप्लाई करना है यहाँ। बस फॉर्मूला अगर आपको याद है तो यहाँ बस फॉर्मूला अप्लाई करना है और कुछ नहीं। इसमें हमें वृत्त की त्रिज्या दे रखी है। अच्छा, एक बच्चे का आंसर आ गया है, देखते हैं सही है या नहीं। ठीक है, हाँ जी, कुछ बच्चों ने आंसर तो किया है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा, तब तक मैं क्या करता हूँ, यहाँ फॉर्मूला लिख देता हूँ। जो परिधि मान लो मैं उसको अगर पी मानूं तो फॉर्मूला होता है, अभी तो यही तो पढ़ा था हमने, pi r plus two r. अगर आपने ये फॉर्मूला अप्लाई किया होगा तो आपका आंसर सही आएगा एकदम। अगर आपने ये फॉर्मूला अप्लाई किया होगा तो आपका आंसर एकदम सही आएगा। बहुत बढ़िया, शाबाश। अब तो बस इसमें वैल्यूज रखनी है ना, और वैल्यू भी किसकी, केवल आर की, बाकी तो सब उसमें कांस्टेंट है, नियतांक है। बाकी तो ऐसी चीजें हैं ना जिनकी वैल्यू फिक्स है। 20 सेकंड और रुकते हैं, 20 सेकंड है बस आपके पास, जल्दी से आंसर कीजिए। 20 सेकंड्स है आपके पास।
पंद्रह सेकंड्स बचे हैं। पंद्रह सेकंड्स बचे हैं। दस seconds. Only ten seconds are remaining. Ten seconds. Five seconds. Five, four, three, two, one. समय समाप्त। चलिए देखते हैं कि इसका क्या आंसर होगा। तब तक मैं चैट ऑन कर देता हूँ, अगर आपको चैट में लिखना हो तो। हाँ, चैट ऑन कर दिया है। देखिए पाई, पाई का मान तो हमें दे भी रखा है, यहाँ बाईस बटे सात है, तो पाई का मान मैंने रखा बाईस बटे सात इंटू are कितना है, आर दे रखा है मुझे सात इंटू सात प्लस टू इंटू are का मान सात है ही। बस अब इसको सॉल्व करना ही तो आसान है सॉल्व करना। कैसे, सात से सात कैंसिल, यहाँ बचा बाईस प्लस सात दूनी चौदह, तो मुझे बाईस और चौदह को बस ऐड करना है। तो बाईस और चौदह, चौदह को तो आप आसानी से ऐड कर सकते हो, चार और दो छह, दो और एक तीन, छत्तीस। तो परिमाप कितना आ गया, ये आ गया छत्तीस, परिमाप आ गया छत्तीस। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट होगा, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ठीक है, ये आया सभी को समझ में, यस और नो? सभी बच्चे बताएँगे ये आया समझ में, बहुत ही आसान था वैसे तो। Pi r plus two r, अगर आपको फॉर्मूला याद था तो ये बहुत ही आसान था। ठीक है, ठीक है। अच्छा, मैंने बताया था ना कि पाई की वैल्यू बाईस बटे सात कहाँ यूज करनी है आपको और तीन पॉइंट एक चार कहाँ यूज करनी है। हाँ जी, होमवर्क की बात कर लेते हैं, पहले मैं ये समझा देता हूँ। देखिए, आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आपको त्रिज्या या जो व्यास कुछ भी आपको सात के गुणांक के रूप में दे रखा हो, या तो ये सात हो, चौदह हो, इक्कीस हो, तो उस केस में आप बाईस बटे सात यूज कीजिए। क्यों? क्योंकि अब जब भी कुछ मान लो सात का गुणा करेंगे करोगे, मान लो त्रिज्या सात है तो ये आप आसानी से कट जाएगा। इसी तरह मान लो बाईस बटे सात के साथ त्रिज्या चौदह है तो भी आसानी से कट जाएगा। इसका मतलब क्या है, अगर कोई भी ऐसे ऐसी नंबर दे रखा है जो त्रिज्या है कि जो सात के गुणा में आता है, ठीक है, तो आप बाईस बटे सात यूज कीजिए। उससे फायदा क्या होगा, उससे जो सात है उससे कोई ना कोई संख्या जो दे रखी होगी वो कट जाएगी पूरी तरह से और वो आसान हो जाएगा। अगर कोई ऐसी संख्या नहीं दे के रखे तो आप तीन पॉइंट एक चार या तीन पॉइंट चौदह भी यूज कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब हम होमवर्क की बात करते हैं। अब हम होमवर्क की बात करते हैं। होमवर्क तो आज थोड़ा सा ही है, होमवर्क ज्यादा नहीं होगा। सबसे पहले तो हाँ, मेरी स्क्रीन दिख रही होगी सभी को।
सबसे पहले यदि मैं इसकी बात करूँ तो हमने यही तो पढ़ा, वृत्त के अभ्यंतर और बहिर्भाग के बारे में ही तो पढ़ा। चलिए इससे देख लेते हैं, इसमें तो बहुत ही सरल सा है, बस आपको ये करना है सॉल्व। बस आपको प्रश्नावली 4.1 के पहला और दूसरा, ये दो क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं, पहला और दूसरा, बस। पाँच तक गिनना हो, आपको स्क्रीनशॉट लेना है। Five four three two one, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, ये हो गया। अब आगे वाला तो आप रहने दो, ठीक है। हाँ, अब अभी अगर आपको करने हैं तो ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो आप, प्रश्नावली 4.2 के पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। फिर से पाँच तक गिन रहा हूं मैं, five four three two one. Screenshot ले लिया होगा सभी ने। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब आगे हमने आज क्या क्या पढ़ा। अच्छा, कल होमवर्क नहीं दिया था, दिया था कि लास्ट क्लास में? कोई बताएगा यस और नो कमेंट में लिख के? लास्ट क्लास में होमवर्क मिला था आपको चाप और त्रिज्या खंड से? नहीं मिला था ना, ठीक है। तो पहले पिछली क्लास का वो कवर कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। चलिए सबसे पहले हम चाप के बारे में करते हैं होमवर्क। चाप है ये वाला कॉन्सेप्ट और इसमें आपका प्रश्न, प्रश्नावली 6.1, प्रश्नावली 6.1 का पहला क्वेश्चन, पाँच तक गिन रहा हूं मैं, five four three two one, ये हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन प्रश्नावली 6.1 का, फिर से मैं पाँच तक गिन रहा हूं, five four three two one, ये स्क्रीनशॉट ले लिया। चलिए अब हम त्रिज्या खंड और वृत्त खंड के बारे में भी देख लेते हैं। पहले 7.1 का क्वेश्चन नंबर वन, पाँच तक गिन रहा हूं मैं, five four three two one, ये हो गया सात क्वेश्चन नंबर वन। बस एक क्वेश्चन नंबर टू, ये मैंने दिया था शायद, होमवर्क नहीं दिया था ये वाला, मुझे ऐसा याद है कि मैंने दिया था। कोई बताएगा यस और नो, ये होमवर्क दिया था कि नहीं दिया था मैंने?
नो सर आपने नहीं दिया था खुशबू से पूछा था वो कह रही थी सर ने होमवर्क नहीं दिया था।
अच्छा ठीक है, अगर नहीं दिया तो कोई बात नहीं, आप इसका स्क्रीनशॉट और ले लीजिए। लास्ट क्लास में दिया था ना, मैं वही कह रहा हूँ, मैंने दिया था लास्ट क्लास में, कोई बात नहीं, इसका स्क्रीन, हाँ पाँच तक गिन रहा हूं मैं, five four three two one.
दिया था सर।
अच्छा ये वैसे लास्ट क्लास का ही था, तो हम आज की क्लास में थोड़ा सा और कर लेते हैं। ये तो आपने पहले कर लिया होगा, परिधि के ऊपर कुछ क्वेश्चंस हैं वो कर लेते हैं बस। 8.1 का क्वेश्चन नंबर वन, Five four three two one. और आज का लास्ट क्वेश्चन आपके होमवर्क का क्वेश्चन नंबर टू, बस क्वेश्चन नंबर टू और बताना है आपको। Five four three two one. बस आज थोड़ा सा होमवर्क ज्यादा हो गया क्योंकि पिछली क्लास का भी इसमें मिक्स हो गया है। पिछली क्लास में दिया था, हाँ मुझे भी अब याद आ रहा है, जैसे मैंने क्वेश्चन देखा तो पता चला कि हाँ पिछली क्लास में भी दिया था। ठीक है, ओके, हाँ जी, क्लास बस यहीं तक थी। Okay, bye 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 bye. अगर किसी का कोई डाउट है तो प्लीज अपने डाउट्स पूछ लेना। Bye everyone, bye bye.